गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम चैप्टर नंबर फर्स्ट देखेंगे पादपों में पोषण। इसमें अपन देखेंगे जो पादप हैं, पौधे हैं, उनमें किस टाइप का पोषण होता है, स्वपोषी टाइप का होता है या विषमपोषी टाइप का होता है, ठीक है? क्योंकि जो पादप होते हैं, पौधे होते हैं, पेड़ होते हैं, इनमें क्या होता है, क्लोरोफिल होता है। क्लोरोफिल पिगमेंट की वजह से इनकी पत्तियों का कलर हरा रहता है और इस क्लोरोफिल पिगमेंट की वजह से, वर्णक की वजह से ही पौधे क्या कर पाते हैं, प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा अपना भोजन स्वयं बना पाते हैं, जिसकी वजह से कुछ पादप ऐसे हैं जो स्वपोषी होते हैं, कुछ पादप ऐसे भी होते हैं जिसमें क्लोरोफिल जो वर्णक है वो अनुपस्थित रहता है, जैसे कि अमरबेल है, और वो इस वजह से पीली रहती है और वो क्या नहीं कर पाती, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं कर पाती। तो ऐसे में वो क्या है, परपोषी है। तो इसमें अपन पादपों में पोषण देखेंगे और कुछ विधियाँ पढ़ेंगे। तो सबसे पहले जो आपको नोट्स में बनाना है, सबसे पहले चैप्टर की हेडिंग राइट करेंगे और जो मैंने रेड लाइन से कर रखा है उनको आपको नोट कर लेना है, ठीक है। साइंस की नोटबुक में सबसे पहले पोषक तत्व हेडिंग डालेंगे और पोषक तत्व में आपको राइट कर लेना है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज भोजन के घटक हैं। ये भोजन के घटक हमारे शरीर के लिए बहुत आवश्यक है। इन्हें ही क्या कहते हैं, पोषक तत्व कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट से अपने शरीर को ऊर्जा मिलती है, प्रोटीन से अपने शरीर क्या होता है, अपने शरीर में वृद्धि होती है, बॉडी बिल्डिंग फूड है ये। वसा से भी एनर्जी मिलती है और तरह तरह के विटामिन्स और खनिज मिनरल्स हैं, इनकी अलग अलग आवश्यकताएँ होती हैं शरीर में, जिनसे अपने शरीर की प्रॉपर ग्रोथ होती है, अच्छे से वृद्धि होती है। तो ऐसे तत्वों को अपन क्या कहते हैं, पोषक तत्व है, ठीक है। ये आपको राइट कर लेना है। नेक्स्ट है, पादपों में अपन पोषण की विधि राइट करनी है। पादपों में पोषण विधि हेडिंग डाल लेंगे आप, पादपों में पोषण विधि। सबसे पहले पोषण क्या है, इस पोषण को हेडिंग राइट कर लेंगे। सजीवों द्वारा भोजन ग्रहण करने एवं इसको उपयोग की विधि ही पोषण कहलाती है। सजीवों को भोजन ग्रहण करने का जो मेथड है उसी को क्या कहते हैं, पोषण कहते हैं। ये दो टाइप का देखेंगे अपन, स्वपोषण और विषम पोषण, ठीक है। तो स्वपोषण वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करता है, स्वयं बनाता है, इस टाइप का पोषण स्वपोषण कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए देखें अपन हरे पौधे, ठीक है, तो ऐसे पौधे को क्या कहते हैं, स्वपोषी। तो इसमें मैक्सिमम क्या आते हैं, हरे पौधे आते हैं जो कि स्वपोषी होते हैं। अपवाद स्वरूप इसमें जो है अमरबेल है, जो क्या है, विषमपोषी होती है। मैक्सिमम पौधे क्या करते हैं, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, ठीक है। एक जंतु भी है, ये तो पौधे स्वपोषी, एक जंतु भी है जिसको ब्लू ग्रीन एल्गी या नील हरित शैवाल कहते हैं, वो भी अपना भोजन स्वयं बनाता है, जिसको साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं। जंतु एवं अधिकतर अन्य जीव पादपों द्वारा संश्लेषित भोजन ग्रहण करते हैं, इन्हें विषमपोषी कहते हैं। जो अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, अपनी आवश्यकता के लिए हरे पौधों पे निर्भर करते हैं, जीवों पे निर्भर करते हैं, ऐसे जीव क्या कहलाते हैं, विषमपोषी कहलाते हैं। इनमें फोटोसिंथेसिस करने की क्षमता नहीं होती है। तो अब डाल लेंगे हेडिंग, प्रकाश संश्लेषण पादपों में खाद्य संश्लेषण का प्रक्रम। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया देखेंगे, इससे पहले कुछ एक और हेडिंग डाल लेते हैं, देख लेते हैं। रंध्र, रंध्र किसे कहते हैं? देखिए पत्तियों की सतह के नीचे, ठीक है, पत्ती की ऊपरी सतह होती है, एक निचली सतह होती है। तो पत्ती की निचली सतह के ऊपर काफी सूक्ष्म सूक्ष्म छिद्र होते हैं, रंध्र, जिनको अपन रंध्र कहते हैं, जिनसे गैसेज का एक्सचेंज होती है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस अवशोषित की जाती है और ऑक्सीजन गैस निष्कासित की जाती है इन छिद्रों के द्वारा। और इसके अलावा एक्स्ट्रा जो पानी है उसको भी इन छिद्रों के द्वारा वायु में विसर्जित कर दिया जाता है। तो रंध्र हेडिंग डाल के उसकी परिभाषा लिख लेंगे आप। सबसे पहले रंध्र, पत्ती की सतह पर उपस्थित सूक्ष्म रंध्रों द्वारा वायु में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो होती है, CO2 gas होती है, वो उसके द्वारा प्रवेश करती है। यह रंध्र द्वार कोशिका द्वारा घिरे होते हैं। ये रंध्र किससे घिरे रहते हैं? द्वार कोशिका, जिसको गार्ड सेल कहते हैं। ऐसे छिद्रों को क्या कहते हैं? रंध्र कहते हैं। ऐसे छिद्रों को क्या कहते हैं? रंध्र कहते हैं। इसमें आपको ये पिक्चर भी ड्रॉ कर लेनी है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो पत्ती होती, पत्ती की निचली सतह पे इस टाइप के रंध्र होते हैं, ठीक है। इसमें ये इसकी द्वार कोशिकाएं हैं, जिनको गार्ड सेल भी कहते हैं, द्वार कोशिकाएं। जब इसमें गैसेज का एक्सचेंज हो रहा होता है, जब ये गार्ड सेल्स क्या करती है, द्वार कोशिकाएं ओपन हो जाती हैं, इससे ये छिद्र खुल जाता है। और जब ये कोई काम नहीं हो रहा होता है तो ये द्वार कोशिकाएं क्या कर देती है, इस छिद्र को बंद कर देती हैं। तो उस समय गैसेज एक्सचेंज नहीं होती। तो ये आपको इसकी पिक्चर भी बना लेनी है रंध्र की, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक अपन नेक्स्ट वीडियो क्लास में डिस्कस करेंगे। Thank you, have a nice day.